हाँ तो दोस्तों एक और नई वीडियो लेके आ चुका हूँ मैं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Trickyman पर। तो गाइज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए गूगल की तरफ से एक नया बेहतरीन programme Google hash code 2022 launch कर दिया है 6 जनवरी को। हर साल इस प्रोग्राम को करवाया जाता है गूगल की तरफ से, जहां पे मौका मिलता है स्टूडेंट्स को, वर्किंग प्रोफेशनल्स को, ग्रेजुएट्स को, जिसकी भी एज 16 ईयर से ज़्यादा होती है उन सभी को मौका मिलता है गूगल के स्वैग जीतने का, गूगल की नई नई लर्निंग स्किल्स लेने का, साथ ही साथ कुछ प्राइजेस भी जीतने का। आज इस वीडियो में कंप्लीट इंफॉर्मेशन इस प्रोग्राम के बारे में आप लोगों को देने वाला हूं। जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन है सब कुछ मैं आप लोगों को बताऊंगा। आप लोग ये वीडियो कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि अगर आप लोग कोई गलती कर देते हो तो इन फ्यूचर आप लोग गूगल के प्रोग्राम्स में बैन भी हो सकते हो। तो अगर आप लोगों को नोटिफिकेशन इन चीज़ों के बारे में नहीं पता है तो, तो सारी डिटेल मैं आप लोगों को बताऊंगा। जैसे कल मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो भी बनाई थी आप लोगों के लिए Google learn to earn cloud security challenge, उसमें बहुत कम सीट थी, बहुत जल्दी उसमें फिल हो चुके हैं, स्लॉट्स बुक हो चुके हैं। अभी बच्चे कह रहे हैं इसके नए स्लॉट्स आएंगे या नहीं आएंगे, तो मैं आप लोगों को एक अपडेट देना चाहूंगा। ये जो प्रोग्राम है वो थर्टी फर्स्ट जैन तक चलने वाला है, तो उम्मीद की जा सकती है कि आने वाले टाइम में नए स्लॉट्स भी देखने को मिले, बट कंफर्मेशन अभी नहीं है। क्विकलैब्स की तरफ से कोई कंफर्मेशन नहीं है कि आप लोगों को स्लॉट्स मिलेंगे नहीं मिलेंगे, बट हम लोग कह सकते हैं कि इतनी डेट इन्होंने दी है तो कुछ सोच के दिया होगा। तो आप वेट करो, जब भी आएगी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना के बता दूंगा। गूगल के तीन टाइप के प्रोग्राम हैं जो कि गूगल अपने कोडिंग कॉम्पिटिशन पेज पे करवाता है, Google hash code, code jam and kick start. जो किक स्टार्ट की Registration है वो फेब मंथ में स्टार्ट होगी, कोड जैम की मार्च में, और Google Hash Code की होती है जैन मंथ में, जो कि अभी Registration स्टार्ट कर दी गई है सिक्स ऑफ जैन से। आज इस वीडियो में हम लोग सारी डिटेल में देखेंगे इसके बारे में। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगे एक लाइक जरूर करिएगा। Google Hash Code के बारे में बताने से पहले कुछ और अपडेट मैं आप लोगों को देना चाहूंगा। अगर आप लोग गेट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, फेब मंथ में गेट एग्जाम देने वाले हो आप लोग, तो मैं आप लोगों को कुछ फ्री अपॉर्चुनिटीज बताना चाहूंगा जो कि अनअकैडमी की तरफ से आप लोगों के लिए ऑल इंडिया मॉक टेस्ट करवाए जा रहे हैं, जो कि फ्री में आप लोग इन मॉक टेस्ट का एक्सेस ले सकते हो, अपने गेट एग्जाम की प्रिपरेशन और अच्छी कर सकते हो जो कि आप लोग देने वाले हो अभी। इसके लिए आपसे कोई पैसा नहीं लिया जा रहा अनअकैडमी की तरफ से, Free Mock टेस्ट है सभी के लिए, जो बच्चे भी ज्वाइन करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। साथ ही साथ 16 जनवरी को अनअकैडमी का क्रैक आप लोग Gate Combat भी आप लोगों के लिए हो रहा है, जिससे आप लोग गेट एग्जाम की और अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हो। इवन आप लोग 2023 गेट एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हो अनअकैडमी के साथ, तो आप लोग को मौका मिलेगा। रैंक अच्छी लाने पर 100% स्कॉलरशिप भी ले सकते हो आप लोग अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन पर, जिससे आप लोग को अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन फ्री में मिल जाएगा। साथ ही साथ 100 लकी पार्टिसिपेंट्स को कुछ फ्री यहाँ पे गुडीज भी दी जा रही हैं, जैसे सैमसंग का टैब, अमेजन वाउचर्स भी आप लोग जीत सकते हो। इसके अलावा एंड गेम नाम से यहाँ पे गाइडेंस प्रोग्राम भी करवाया जा रहा है E S C 2021 interview के लिए, जिससे आप लोग प्रिपेयर कर सकते हो। अगर आप ईएससी बैकग्राउंड के स्टूडेंट हो तो आप लोगों के लिए CE, computer engineer, electrical engineer और मैकेनिकल इंजीनियर के हो रहा है। ये 10 जनवरी से 17 जनवरी तक चलने वाला है, जिसके लिए आप लोग रजिस्टर कर सकते हो। इसका लिंक भी मैं आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप लोग 2023 या फिर 24 गेट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप लोगों के लिए कुछ नए बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं गेट कैटेगरी के, जो कि आप लोग चेकआउट कर सकते हो। सी एस एंड I T का स्पार्क नाम से बैच स्टार्ट हो रहा है, इसके अलावा 2024 बैच के स्टूडेंट के लिए वर्व के नाम से ये बैच स्टार्ट हो रहा है। और अभी आप लोगों के लिए एक डिस्काउंट भी चल रहा है। अगर आप अनअकैडमी का 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आप लोगों को 2 मंथ का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन फ्री में दिया जाता है। और साथ ही साथ कूपन कोड में आप लोग TrickyMan लगाओगे तो आप लोगों को और डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप गेट बैकग्राउंड के स्टूडेंट हो तो आप लोग ये सारी चीज़ें चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज हम लोग आगे बढ़ते हैं गूगल के प्रोग्राम की तरफ से, जो कि गूगल का हैश कोड प्रोग्राम है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहले ये जो प्रोग्राम है इसका लिंक मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को दे दूंगा। एक एक करके मैं सारी डिटेल आप लोगों को बता देता हूं। सबसे पहले हम लोग प्रोग्राम पेज पे पहुंच जाते हैं। Registration for hash code 2022 is open. Google का ये जो प्रोग्राम है वो एक प्रोग्रामिंग कंपटीशन है, कोडिंग कंपटीशन आप लोग कह सकते हो, जहां पे आप लोगों को एक टीम की जरूरत होती है। मिनिमम 2 पर्सन आप लोगों को टीम के लिए चाहिए। इंडिविजुअल आप लोग यहाँ पे इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, ये चीज मैं क्लियर करना चाहूंगा आपकी। बट टीम कैसे बनानी है वो मैं आपको बता दूंगा। आपके फ्रेंड सर्कल नहीं है जो कोडिंग वगैरह करते हो, बट आप फिर भी चाहते हो पार्टिसिपेट करना, तो टीम आसानी से कैसे बनेगी वो मैं आगे वीडियो में आप लोगों को ये चीज बता दूंगा। यहाँ पे ये जो प्रोग्राम है वो स्टूडेंट्स के लिए, वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए, सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। और ये ऑनलाइन आप लोगों को अप्लाई करना है। ऑनलाइन आप लोगों को गूगल के इंजीनियरिंग प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना होता है। आप लोग किसी भी लैंग्वेज आप लोग को आती है, मान लो सी लैंग्वेज आती है, सी प्लस प्लस आती है, जावा, पाइथन, इंडिया की जो भी लैंग्वेज है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, उन सभी लैंग्वेज से आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हो। यानी आपको कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है आप लोग इनरोल कर सकते हो इस प्रोग्राम के लिए। लर्न मोर पे हम लोग क्लिक करते हैं। सबसे पहले हम शेड्यूल देखते हैं इस प्रोग्राम का। तो यहाँ पे जो ये रजिस्ट्रेशन है मैंने आपको बताया स्टार्ट हो चुके हैं सिक्स्थ ऑफ जैन से, और I think twenty third of Feb तक ये लास्ट डेट है, तब तक आप लोगों को रजिस्टर करना होगा। जो नेक्स्ट राउंड है क्वालिफिकेशन राउंड होगा ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फैब को आपका एक क्वालिफिकेशन राउंड होगा। इस क्वालिफिकेशन राउंड में जो भी बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं और सेलेक्ट होते हैं उनको गूगल की तरफ से फ्री स्वैग दिए जाते हैं, जो गूगल के स्वैग्स होते हैं, टी शर्ट वगैरह, जो कि अभी आगे मैं आपको डिटेल में बताता हूं। यहाँ पे वर्ल्ड फाइनल होगा उसके बाद थर्टीएथ अप्रैल को। ये शेड्यूल है इस प्रोग्राम का कंप्लीट, जो कि आपको आज ही रजिस्टर करना है तो कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आप लोग टीम वगैरह रजिस्टर कैसे करनी है ये भी मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पे कुछ रूल्स हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस वीडियो का, रूल्स आपको जानने जरूरी हैं। सबसे पहले जो आपकी टीम रिक्वायरमेंट होगी उसमें आप लोग की अगर टीम में 16 प्लस आपकी एज है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो इस प्रोग्राम के लिए। अगर आप लोग क्वालिफिकेशन राउंड के लिए अप्लाई कर रहे हो, चेक करना चाहते हो, अगर आपकी 16 एज है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अगर आप वर्ल्ड फाइनल्स के ड्रीम ले रहे हो तो आपकी एज 18 प्लस होनी चाहिए, तभी आप लोग उसके लिए एलिजिबल होते हो। 16 ईयर्स वाले वर्ल्ड फाइनल्स के लिए एलिजिबल नहीं है, बट क्वालिफिकेशन राउंड्स के लिए एलिजिबल है। एक बात तो यहाँ पे क्लियर होती है। रजिस्ट्रेशन जो लास्ट डेट वो ट्वेंटी थर्ड फैब है। दूसरी बात यहाँ पे क्लियर होती है। कॉन्टेस्ट का स्ट्रक्चर ये दो राउंड होंगे, एक क्वालिफिकेशन राउंड, एक वर्ल्ड फाइनल राउंड। क्वालिफिकेशन राउंड की डेट मैंने आपको बता दी, थर्ड ऑफ मार्च को क्वालिफिकेशन राउंड का रिजल्ट आप लोगों का आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे प्रॉब्लम्स वगैरह देख सकते हो, प्रॉब्लम स्टेटमेंट आप लोगों को मिलने वाली है। किस टाइप की प्रॉब्लम स्टेटमेंट होगी अभी वो मैं आगे दिखा दूंगा आप लोगों को। यहाँ पे उसके अलावा प्राइजेस की बात करें आप, यानी कि बच्चे क्या क्या यहाँ पे विन कर सकते हैं, तो ये जो प्रोग्राम है ज़्यादा फोकस यहाँ पे आप लोग स्किल पे दीजिएगा, यहाँ पे नई नई स्किल्स इंप्रूव करने में आप लोग अपना ध्यान दीजिएगा। बाकी यहाँ पे प्राइजेस भी काफ़ी अच्छे हैं। जो फर्स्ट प्राइज टीम आता है टीम विनर के लिए बेसिकली यहाँ पे फोर थाउजेंड यूएसडी है। अगर हम लोग इसको कन्वर्ट करते हैं करीब तीन लाख रुपये होते हैं, एक बहुत ही अच्छा प्राइस इसे हम कह सकते हैं। सेकंड प्लेस पे जो आते हैं उनको टू थाउजेंड यूएसडी करीब डेढ़ लाख रुपए, उसके बाद सत्तर अस्सी हज़ार रुपए थर्ड प्लेस वाले बंदे को मिलते हैं। ये तो विनर्स के प्राइस हैं जो कि कैश मनी आप लोगों को मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे गुडीज भी दी जाती हैं। इस प्रोग्राम में जो भी बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं उनको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे गुडीज दी जाती है। यहाँ पे आप लोग टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ सकते हो। जो भी बच्चे वर्ल्ड फाइनल पार्टिसिपेंट्स होते हैं उन सभी को यहाँ पे गूगल की तरफ से फ्री स्वैग्स, ब्रांडेड ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं, प्रोडक्ट्स होते हैं, वो फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जाते हैं। हालांकि जो बच्चे होते हैं इन गुडीज़ को आप, इनका कहना ये प्राइजेस मत मानिए, बच्चे प्राइजेस मानते हैं। तो जो अगर आप गुडीज़ लेना चाहते हो गूगल की, आप लोगों के पास मौका है। सर्टिफिकेट भी आप लोगों को इस प्रोग्राम में मिलता है जो भी बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं। अगर मिनिमम एक भी कोई भी पॉइंट आप लोग लेते हो क्वालिफिकेशन राउंड में या फिर वर्ल्ड Final Round में, तो आप लोग को प्रिंटेबल सर्टिफिकेट मिलता है गूगल की तरफ से, जो कि आप लोग अपने रिज्यूमे में ऐड कर सकते हो। यहाँ पे बात हो जाती है गुडीज और स्वैग्स की, ये सारी बातें हम लोगों ने कर ली। उसके अलावा एफएक्यू सेक्शन देख सकते हो, Registration प्रोसेस देख सकते हो, यहाँ पे कौन कौन एलिजिबल है। सबसे पहले मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट तो यही है, जिसकी एज 16 ईयर है वो अप्लाई कर सकता है, ओपन टू स्टूडेंट है, Professional है, सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं इस प्रोग्राम के लिए। कोई अलग से टर्म्स एंड कंडीशन नहीं है। सभी लोग, मेरा मतलब है जो भी ग्रेजुएट्स हैं, नॉन ग्रेजुएट्स हैं, इवन स्कूल स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं इस प्रोग्राम के लिए। आप लोगों से कोई फीस नहीं ली जाएगी इस प्रोग्राम के लिए। How do I register, registration process बताई गई है आप लोगों के लिए, जो कि अभी मैं आपको करके ही दिखा दूंगा Registration प्रोसेस तो। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों के पास अगर टीम नहीं है, how to form a team, अगर आप सिंगल इंडिविजुअल हो, आप लोग पार्टिसिपेट करना चाहते हो, तो इनका कहना यह है कि इस प्रोग्राम में ओनली टीम के थ्रू आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हो। बट यहाँ पे इनका कहना यह भी है कि आप लोग के पास अगर टीम नहीं है तो आप लोग के लिए एक फेसबुक ग्रुप है हैश कोड का, जो कि आप चेकआउट कर सकते हो। इस ग्रुप में आप लोग आसानी से टीम मेंबर अपने बना सकते हो। यहाँ पे इनकी तरफ से यह मौका दिया गया है, यानी जो बच्चे इंडिविजुअल अप्लाई कर रहे हैं वो अपनी टीम यहाँ पे इस तरीके से बना सकते हो, जैसे अमन ने भी यहाँ पे डाली हुई है पोस्ट, इस तरीके से आप लोग अपनी टीम बना सकते हो इनके ग्रुप से, या फिर आप लोग अपने फ्रेंड्स को इन्वाइट कर सकते हो इस कॉन्टेस्ट के लिए। उसके अलावा कोई Registration डिटेल्स वगैरह आप लोग चेंज नहीं कर सकते। टीम फॉर्मिंग आप लोग के लिए कंप्लीट डिटेल दी गई है कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ फेब से पहले पहले आपको अपनी टीम फॉर्म करनी होगी। ये चीज़ आप लोग देख लीजिएगा। बाकी इसके अलावा I think इस पेज पे कोई अलग से नहीं है। अगर आप लोग प्रैक्टिस करना चाहते हो तो कुछ प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स भी हैं, पास्ट प्रॉब्लम स्टेटमेंट, जिससे आप लोग इस कंपटीशन की प्रैक्टिस भी कर सकते हो अच्छे से, ताकि इस कंपटीशन में आप लोग पार्टिसिपेट करके गूगल के साथ आप लोग नई नई रिकॉग्नाइजेशन आप लोगों को मिल सके। यहाँ पे आप लोग प्रॉब्लम्स देख सकते हो, वर्ल्ड फाइनल में क्या प्रॉब्लम थी, क्वालिफिकेशन राउंड में क्या प्रॉब्लम स्टेटमेंट थी, सारी प्रॉब्लम स्टेटमेंट आप लोगों के लिए यहाँ पे देखने को मिलेंगी। उसके अलावा अगर हम लोग देखें Registration कैसे करना, आप लोग अगर इस प्रोग्राम के लिए रजिस्टर करना चाहते हो तो आप लोग के लिए अबाउट का ऑप्शन है। यहाँ पे आप लोग स्टार्टिंग में हैश कोड पे पहुंचेगा, रजिस्टर नाउ का बटन है, रजिस्टर नाउ के बटन पे क्लिक करके आप लोग रजिस्टर कर सकते हो। रजिस्टर नाउ पे क्लिक करते ये पेज आप लोग के सामने ओपन हो जाएगा। एक बेसिक सा एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग को फिल करना है। सबसे पहले आपको अपना एक निकनेम सेलेक्ट करना है, कुछ भी निकनेम हो सकता है, कौन कौन सी कंट्री से आप लोग अप्लाई कर रहे हो। ये वर्ल्ड वाइड कॉन्टेस्ट होता है, ओनली इंडिया के लिए नहीं है ये। यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आप कौन सी लोकेशन में बिलोंग करते हो, जेंडर आपका बताना है, कौन सी लैंग्वेज के थ्रू आप लोग इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना चाहते हो, C plus plus, C sharp, Go, Java, JavaScript, मैंने बताया था ऑलमोस्ट सभी लैंग्वेज है, अदर करके भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो। आपका प्रोफेशनल स्टेटस, आप लोग स्टूडेंट हो या क्या करते हो इस टाइम पे। इसके अलावा आप लोग एरिया ऑफ स्टडी बता सकते हो, कौन सी डिग्री इस टाइम पे कर रहे हो, बैचलर डिग्री कर रहे हो, मास्टर डिग्री कर रहे हो। इसके अलावा आप लोग गूगल किससे आप लोगों के लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए कांटेक्ट करें या नहीं करें, ये भी आपको बताना है। अपना रिज्यूमे वगैरह ऐड कर सकते हो, जिससे गूगल आप लोगों के लिए जॉब के लिए आपसे कांटेक्ट करे, इंटर्नशिप के लिए कांटेक्ट करे। जब भी आप लोगों के स्वैग्स वगैरह मिल जाएंगे, ये पूछ रहे हैं कि आप लोगों को नोटिफाई कर दिया जाए या नहीं कर दिया जाए। उसके बाद अपडेट प्रोफाइल पर क्लिक करना है आप लोगों को। अपडेट प्रोफाइल पर क्लिक करते ही आप लोगों के सामने रजिस्ट्रेशन कंफर्म हो चुका है। अब कहा जा रहा है invite friends to build your team. सबसे पहले आपको टीम फॉर्मेशन करनी होती है, आपको अपनी एक टीम बनानी होती है यहाँ पे। तो आप लोगों को यहाँ पे टीम का ऑप्शन आ जाता है, आपको टीम का नाम देना है। अगर आपका कोई फ्रेंड पहले से ज्वाइन कर रहा है तो आप उसके लिंक के थ्रू ज्वाइन कर सकते हो और अपनी उसके साथ आप लोग ये कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट कर सकते हो। मान लो आप इंडिविजुअल हो, आप चाहते हो आपके दूसरे फ्रेंड आपके लिंक के थ्रू हो, तो आप लोग यहाँ पे अपनी टीम का नाम दे सकते हो। क्रिएट अ टीम पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोग को एक टीम का लिंक मिल जाएगा। इस लिंक को आप लोग को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, जिससे कि आपके फ्रेंड आपकी टीम का हिस्सा बन सके। उसके बाद आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हो इस प्रोग्राम में और अपने लिए गूगल के स्वैग्स, प्राइजेस वगैरह अर्न कर सकते हो घर बैठ के इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करके। इस तरीके से आप लोग को इस चीज़ का फायदा उठाना है। अगर आप लोगों ने पहले कभी इस टाइप के प्रोग्राम में पार्टिसिपेट किया, आप दोबारा से कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। बट जो मैंने रूल्स वगैरह बताए हैं वो आप लोग फॉलो करिएगा। इस वीडियो में गाइस बस इतना ही। Thank you for watching.